गुप्त नवरात्री में करें ये चोटा सा उपाय, हो जाएंगे धनवान एक हिंदी वर्ष में चार नवरात्री आती है, दो सामानी होती है और दो गुप्त होती है दो नवरात्री चेतर और अश्विन मास में आती है इसके अलावा माग और अशार मास में भी नवरात्री आती है जिने गुप्त नवरात्री कहा जाता है इसमें किये गए उपाय से आपका जीवन खुशाल बन सकता है जो लोग तंत्र मंत्र में विश्वास करने वाले हैं वो हर नवरात्री में उपाय करते हैं इस समय किये गए उपाय तुरंत असर दिखाते हैं माना जाता है कि नवरात्री में यदि कोई उपाय किये जाएं तो आपकी समस्या जल्द ही खत्म हो जाते हैं और आप पहले से जादा अच्छा अनुभव करते हैं इस नवरात्री में आपके सारे उपाय सफल होते हैं मा की अराध्धा करने से आप अपने घर का कलेश, पैसे क कि परिशानी संतान प्राप्ति आधी के लिए उपाय कर सकते हैं कलेश तो हर घर में होता है किसी में कम किसी में जादा यदि आपके घर में पारिवारिक समस्याइं जादा है तो नवरात्री के अंतिम दिन इसनान आधी से निवरत्त होकर सब नरकर ही परस पर पीती चल ही सर् निरत शुती नीती का उचारण करते हुए अगनी में घी से 108 बार आहूती दें। गुप्त नवरात्री में लाल आसन पर बैठ कर मा की अराधना करें। मा को लाल कपड़े में दो लॉंग रख कर 9 दिन चड़ाएं। इसके साथ ही कपूर से आर्थी करें। नवरात्री समाप्ती के बाद लोंग लाल कपड़े में बात कर स्रक्षित रखने। धन की प्राप्ती के आसार बढ़ेंगे। साथ ही सुभ और शाम दोनों ही समय मादुर्गा की पूजन करें। उन्हें सुभ सफेद फूल अर पित करें। शाम को लाल फूल। इसके साथ ही दोनों विला एक विशेश मंत्र का 108 बार जब करें। मंत्र होगा एम हीम क्लीम चामुंडाय विच्छे ज्वलम हम सह लक्ष फट स्वाह। एक मिट्टी का छोटा घरा या सुराही को पानी में भर कर घर की उत्तर दिशा में रखने से पैसो की तंगी नहीं होती है। इन्हें खाली न रहने दे। जल के समाप्त होने पर इसे दोबारा भर दे। घर में देवी लक्षमी की मूर्तिया तस्वीर जरूर रखें। साथ में धन कुबेर की मूर्ति रखें। इनकी सुबर शाम विदिविधा से पूजा अर्चना करें। धन कुबेर उत्तर दिशा की स्वामी है इसलिए इन्हें हमेशा उत्तर दिशा में रखें। शंक में माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु का वास होता है इसलिए जहां तक हो अपने घर में दक्षणावर्ती शंक रखें और उसे पूजा घर में लाल कपड़े में रखें सुबह शाम उसकी पूजा करें इससे आपके घर का वास्तु दोश समाप्त हो जाएगा घर के उस स्थान में जहां पारिवारिक सदस्य अधिक समय व्यतीत करते हों महत चांदी पीतल या तांबे का पिरामिट रखने से आयके साधरों में बढ़ोतरी होती है और पैसों की कमी नहीं होती नवरातरी से एक दिन पहले घर के मंदर की साफ सफाई कर ले देवी को अरपन करने के लिए रोली मोली, साबुत चावल, दूप, धीप, लोंग इलायची, सुपारी, जायफल, कुमकुम, महदी लाल और पीला वस्त्र आदी समस्त सामगरी को पहले से हिला कर घर के पवित्र स्थान पर रख ले घर में प्याज लहसुन, तामसिक चीजों का प्रेयोग गुप्त नवरातरी के दौरान बिलकुल भी ना करे इन दिनों घर आई हर इस्तरी का आदर सदकार करे तो ये थे कुछ ऐसे उपाय जिन्हें आप गुप्त नवरातरी में अपना कर मा की गृपा पा सकते हैं सब्सक्राइब आर चानल और प्रेस दे बेल आईकन फोर मोर अपडेट्स